असलाम वालेकुम मेरा नाम मुहमद अब्दुल्ला खायन है और आज मैं लॉस और मोशन से बारे में बात कर रहा हूँ विद जीनोफर्म विलोसिटी अलेस एक्टेट अपॉन बाय एंड बैलेस फोर्स अच्छा इस न्यूटन फॉस्ट लॉप मोशन को इनर्शी लॉफ इनर्शी आगे नाम से भी जानते हैं तो यह होता है कि आपको एक्जेंपल दूगा हमारे पार से कार है वह रुक्की भी है कार है वह रुक्की भी है और जब तक कि मूफ नहीं करेंगी यानि basically law of inertia यह क्याता है या फस्ट रॉप मोशन यह कहता है कि जब तक कि अगर यह rest में है जब तक कि यह मूफ ना करेंगी जब तक कि क्या इस पे अन्बैलनेस वर्स अप्लाइड नौग यहैंनि अन बैलेंस स्वोर्स निसको मुफ कराने के लिए रिस्पोंसबल हो सही है वह सभाती रहीस को मूफ कर्वान रहीडर हो इसको मुशन में लिया है तो वह किलाव जिए हमारे पास अन बैलेंस फोर्स निसकी स्टिक चीणज कर देCola किलाती अन बैलेंस फोर्स let's अगर इसी की ताना एक और एक्जेंपल दिखते हैं हमार पास कोई भी अब्जेक्ट है तो अगर यह हमार पास मोशन में मूफ कर रहा है विट सम विलॉसिटी अगर इसको हम रोकना चाहते हैं तो हमें इसके अपोजिट में एक फोर्स लगानी पड़ेगी जा तो जो इसके बराबर हो या इससे जादा हो जो कि इसको रोक दें यह भी अन्बैलेंस फोर्स के लाएगी तो यह loag motion यह कह रहा है कि जो बाडी यह नहीं है अगर रिस्ट में तो इसको मुफ कराने के लिए इन्बैलेंस फोर्स रिक्वार्ट होगी और कोई बाड़ी मूफ कर्ण रही है तो इसको रुखवाने के लिए भी हमारे पास अन्बैलेंस फोर्स रिक्वाइड होती है अब वो अगर जैसे के मूफ कर लिये तो उसको जो रिक्वाइड रुक्वाने के लिए जो फोर्स रिस्पांसिबल होगी वो अपोजेट फोर्स होगी वो भी अन्बैलंसी फोर्स होगी शुक्रिया